दूरर की वीडियो में हम कैमेरा का और बाकी जो अप्शन बचाता उसके बार देख लेते हैं तो camera को जाएए edit camera यह सब बाकी option के बारे में देख लिए तरह तरह करके तो camera position तो पता दिया distance change करना के लिए और camera rotation हम manually rotate करते हैं तो यह ज़रूरी नहीं तो यह सही रोटेट करेगा जिरो डिगरी परकते हैं तबी फिल्ड व्यू यह हमारा अंगेल में उसको देखने के लिए कुन से camera angle में हम यूज कर रहे हैं और यह देख लिए यह 50 mm कितना view capture करेगा अकर कुन सा camera उच करेंगे अब जनरल यह DSLR बगरा में दिखते हैं जो lens आता है वो कितना area capture करेगा 50 mm रहने देता है तो यह manual भी आप change कर सकते हैं इसको अपना custom को बना सकते हैं अभी aspect रेसे आप देख सकते हैं यह aspect ratio यह भी हुआ screen का है अभी में square करता हूं अभी square देखिए कैसे आ रहा है उसके 16-9 करते हैं यह देखिए यह aspect ratio है जो हमारा normal camera में होता है real world में से में इधर ही function करता है ज्यादा कुछ चैंज नहीं है उसके depth of field इसको tick करते हैं तो depth of field तो यह भी बोल रहा है focus by selection मेरे को कोई भी यह point पर focus करना है इधर point ले लेता है अभी देखिए वह point पर focus हो गया अभी इसको अगर काम करते हैं यह देखिए plane देखिए move कर रहा है अभी final render को चलते हैं इसको देखते हैं इसका depth of field का use भी देखिए लेते हैं okay final render कर दो कर दो झील कर मनों भी रहा है props कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल